दया और करुणा की बुनियात पर हम किसी के साथ भी अपनतफ का रिष्टा काइम कर सकते हैं फिर चाहे इंसान हो या जानवर दोनों ही जेव इस भाव की भूखे होते हैं जब इसी भाव से इंसान और जानवर का मिल मिलाप होता है तो नसारा बेहत सुकून भरा हो जाता है इसी सुकून की तलाश के लिए विकानिर के नोका में विश्णोई समाज के आस्ता के सबसे बड़े इस्थल मुकाम धाम पर वन्ने जीव रेस्क्यू सेंटर बनाया गया ठीकिन जिम्यदारों के लापरवाही ने इंसान और जानवर के सुकून को छीन लिया है ये रिपोर्ट देखे राजस्तान में विश्णोई समाज जीव प्रेम के लिए देश दुनिया में विख्या थे वन्ने जीव प्रेमी विश्णोई समाज ने खोद अपने खर्चे पर वन्ने जीव की रक्षा के लिए विभाग के साथ नोखा में एक वन्ने जीव रेस्क्यू सेंटर तयार करवाया रेस्क्यू सेंटर बना कर विश्णोई समाज ने वन विभाग को सौप दिया करीब दस बीगा में वन्ने जीवों की देखभाल और राहत देने की रादे से बनाया गया ये रेस्क्यू सेंटर आफ़त बनकर विवादों में आ गया यहां जिमिदारों की लापरवाही वन्ने जीवों की जान पर बनाई सेंटर में रेस्क्यू के लिए लाए गए जीओं की मौत होने पर आठ कार्मिकों को APO कर दिया गया है इसके बाद अखिल भारती जीओ रक्षा विश्णोई सभा यहां वेवस्ताओं में पुक्ता सुदार की मांग कर रही है हम चाते हैं कि यह 95% जो डेथ रेट है इसके लिए वन विवाग के दोनों रेस्क्यों सेंटर के इंचार्जों ने कभी भी डियो लेटर उच अधिकारियों को अगर लिखाया तो हमने उसकी जांच के लिए क्लेक साब को काया है कि इसकी जांच लाई अगर लिखाय रूच अधिकारियों ने कोई एक्षन नहीं लिया है और एक्सपर्ट टीम को नहीं बुलाया है तो हम मानते हैं कि यह बहुत गंबीर विशे है अखिल भारती जीवरक्षा विश्णोई सभा का दावा है कि वन्ने जीवर रेस्क्यू सेंटर में पिछले 9 महिने में 1374 वन्ने जीवर को रेस्क्यू के लिए लाया गया है जिन में से करीब 100 वन्ने जीव ही सेंटर में बचे हैं वही 400 बाण में वन्ने जीवर की पंचनामा रिपोर्ट मौजूद हैं लेकिन बाकी 700 के करीब वन्ने जीवर कहां चले गए यही सवाल रेस्क्यू सेंटर को संदे की घेरे में खड़ा करता है आईए पिछले नो महिने में सेंटर पर लाए गए वन्ने जीवों पर एक नजर डालते चिंकारा 1132, मोर 116, नीलगाए 105, उल्लू 4, कबुतर 8, बगुला 1, कोयल 1, खरगोष 6, काला हिरन 1 वहीं उदर विकाने रूपवन संरक्षक रंगा स्वामी ही का कहना है कि पूरा मामला गंभीर है, जिसकी जाज की जा रही है, इसको लेकर उन्होंने खुद भी मौका मौइना किया रंगा स्वामी वने जिवों की मृत्यूदर जादा होने पर चिंतित है, इसकी भी जाज की जा रही है बचाने के लिए, वैसे हम कुछ अनिमल भी बच्चा आते हैं वैसे बिकानेर में वने जिवों के लिए दो रस्क्यू सेंटर बनाये गए हैं, जिनमें से एक नोखा में तो दूसरा बिकानेर में है दोनों सेंटर्स की बधाली को लेकर पहले भी शिकायत होती रही है लेकिन इस बार अखिल भारतिय जीवरक्षा विश्णोई महासबा लामबंद नजर आ रही है दुनिया भर में जब वने जिवों को बचाने की कोशिश हो रही है इस समय जब मोधी सरकार विदेश्ट भारत में चीतों का पुनरवास कर रही है तो फिर नोखा में वने जिवों की बेकदरी आखिर होई क्यों फरस्ट इंडिया के लिए बिकानेर से लक्षमन डाखाव की रिपोर्ट